हिंदुओं के सबसे बड़े पर्व दिवाली को त्योहारों की माला माना जाता है। पांच दिन तक चलने वाले ये पर्व सिर्फ भैयादूज तक ही सीमित नहीं है, बल्कि यह पर्व छठ पूजा तक चलता है। उत्तर प्रदेश और खासकर बिहार में मनाया जाता है। ये पर्व अपने आप में काफ़ी खास है। इसे पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाता है। छठ पूजा चार दिन तक चलती है। सूर्यदेव की आराधना और संतान के सुखी जीवन की कामना के लिए समर्पित छठ पूजा हर साल कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठमी तिथि को होती है। इस व्रत में सूर्य देवता की पूजा की जाती है, जो प्रत्यक्ष दिखते हैं और सभी प्राणियों की जीवन के आधार हैं। सूर्य के साथ साथ षष्ठी देवी या छठ मैया की भी पूजा होती है। मान्यता के अनुसार षष्ठी माता संतानों की रक्षा करती है और उन्हें स्वस्थ और दीर्घायु बनाती है। सप्तमी को सूर्योदय के समय उगते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं और फिर प्रण करके व्रत को पूरा किया जाता है। नहाए खाए से लेकर उगते हुए भगवान सूर्य को अर्घ देने तक चलने वाले इस पर्व का अपना एक ऐतिहासिक महत्व है। षष्ठी देवी को ब्रह्मा की मानस पुत्री कहा गया है। यह प्रकृति का छठा अवतार है। इनकी पूजा नवरात्र में कात्यायनी देवी के नाम से होती है। षष्ठी देवी को ही स्थानीय बोली में छठ मैया कहा जाता है, जो निसंतानों को संतान देती है और सभी बालकों की रक्षा करती है। प्रथम मनु के पुत्र राजा प्रियव्रत के कोई संतान नहीं थी। इसके कारण वह दुखी रहते थे। महर्षि कश्यप ने राजा से पुत्रेष्टि यज्ञ करने के लिए कहा। राजा ने यज्ञ किया, जिसके बाद उसकी महारानी ने एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन दुर्भाग्य से वह शिशु मरा हुआ पैदा हुआ था। राजा का दुख देखकर एक दिव्य देवी प्रकट हुई। उन्होंने उस मृत बालक को जीवित कर दिया। देवी की इस कृपा से राजा बहुत खुश हुआ। उन्होंने षष्ठी देवी की स्तुति की, तभी से यह पूजा संपन्न की जा रही है। सूर्य की पूजा वैदिक काल से ही होती चली आ रही है। सूर्य की गिनती उन पांच प्रमुख देवों और देवताओं में की जाती है जिनकी पूजा सबसे पहले करने का विधान है। पंचदेव में सूर्य के अलावा भगवान गणेश, माँ दुर्गा, प्रभु शिव और भगवान विष्णु, जिनका मत्स्य पुराण में वर्णन है, आते हैं। एक और मान्यता के अनुसार छठ पर्व की शुरुआत महाभारत काल से हुई। इसकी शुरुआत सबसे पहले सूर्यपुत्र कर्ण ने सूर्य की पूजा करके की थी। कर्ण सूर्य के परम भक्त थे और वह रोज घंटों कमर तक पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देते थे। सूर्य की कृपा से ही वे महान योद्धा बने। आज भी छठ में अर्घ देने की यह परंपरा प्रचलित है।
छठ पर्व के बारे में कई कथाएं हैं, जिनमें एक है कि भगवान कृष्ण के पुत्र सांब को कुष्ठ रोग हो गया था, तब उन्होंने सूर्य की उपासना करके इस रोग से उसको मुक्ति दिलाई थी। जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए, तब द्रौपदी ने छठ का व्रत रखा था। इस व्रत से उसकी मनोकामना पूरी हुई और पांडवों को अपना राजपाट वापस मिला था। शास्त्रों में भगवान सूर्य को गुरु भी कहा गया है। पवनपुत्र हनुमान ने सूर्य से ही शिक्षा पाई थी। श्री राम ने आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सूर्य देवता को प्रसन्न करने के बाद ही रावण को अंतिम बाण मारा था और उस पर विजय पाई थी। छठ की पूजा के चार दिन होते हैं, जिसमें पहला दिन कार्तिक शुक्ल चतुर्थी को व्रत की शुरुआत नहाय खाए के साथ होती है। दूसरे दिन कार्तिक शुक्ल पंचमी को शाम में मुख्य पूजा होती है, जिसे खरना कहा जाता है। तीसरे दिन कार्तिक शुक्ल षष्ठमी को शाम को अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ दिया जाता है। व्रत के साथ सारे लोग डूबते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं। चौथे दिन कार्तिक शुक्ल सप्तमी को उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के बाद प्रण के साथ व्रत की समाप्ति होती है।
आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।